Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Aarti and you are watching learning by Aarti. So guys, आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाले हूँ absorbency टेस्ट की वीडियो, जो कि है whisper choice ultra और stayfree ultra thin pad के बीच में। तो इनसे क्या है ना, बहुत ज़्यादा अच्छे से क्लैरिफाई हो पाएगा, अच्छे से क्लियर हो पाएगा कि कौन सा पैड बेस्ट है, तो आप अच्छे से क्लैरिफाई कर पाओगे। और यहाँ पे मैंने ये पैड ओपन कर लिए हैं, तो ज़्यादा टाइम नहीं ले रही हूँ, डायरेक्ट मैं इसको स्टिक कर देती हूँ बेस नीचे में बॉटम पे, और फिर उसके बाद मैं आपके साथ absorbency टेस्ट शो करूँगी कैसा क्या है। और इन दोनों का मैंने डिटेल रिव्यू ऑलरेडी शेयर कर चुका है मेरे चैनल पे, अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हो, सेपरेटली भी शेयर किया है और इन दोनों के बीच में कंपैरिजन वीडियो भी मैंने रिसेंटली ही शेयर किया हुआ है। अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा या फिर प्लेलिस्ट में एक बार आप चेक कर लीजिएगा, पैड रिव्यू के नाम से मैंने प्लेलिस्ट क्रिएट करके रखी है, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा आराम से आपको मिल जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर फिर भी ना मिले तो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कर लीजिएगा। तो इन दोनों पैड को मैंने कर लिया है स्टिक, और आप देख सकते हो स्टिक होने के बाद कुछ इस टाइप से ये आपको लुक में लगने वाला है। डिटेल रिव्यू मैंने शेयर कर चुका है, मैंने आपको बता दिया है। और यहाँ पे मैंने ये वाटर भी ले लिया है, तो इस बार का जो वाटर है वो रेड कलर में मैंने सिलेक्ट किया है। तो और दो स्पून भी मैंने ले लिए ताकि एक साथ मैं डालूंगी तो बहुत ईजिली समझ में आ पाएगा। और बहुत से लोग कहते हैं मतलब कि देखिए, अगर मैं सोचूं कि सेपरेट सेपरेट मैं वीडियो बनाऊँ, स्टेफ्री की अलग, एब्जॉर्बेंसी की बनाऊँ, विस्पर की अलग, तो वो क्लैरिफाई अच्छे से क्लियर नहीं हो पाता है। अगर कोई चीज़ कंपेयर करो तो बहुत अच्छे से समझ में आता है। तो इसलिए मैं यहाँ पे ऑब्जर्वेंसी टेस्ट की जब भी मैं वीडियो अपलोड करती हूँ तो हमेशा एक कंपेरिजन साथ में एक जो है वो लेके आती हूँ, मतलब दो पैड ज़रूर साथ में लेके आती हूँ ताकि कंपेयर कर पाएँ और अपन अच्छे से पॉइंट आउट कर पाएँ। तो मैंने ये ले लिया स्पून और मैं जा रही हूँ इन पर डालने ताकि आप अच्छे से समझ पाओ। तो पहले ही जो मैं डालने जा रही हूँ तो उसमें आप समझ पाओगे कि कैसा क्या है। तो एक चीज़ यहाँ पे आपने ज़रूर नोटिस की होगी, जब मैंने इसको डाला तो स्टेफ्री वाला जो है वो एक पर्टिकुलर जगह पे ही है, और यहाँ पे मैं विस्पर की बात करूँ तो वो थोड़ा स्प्रेड हो रहा है, फैल रहा है, आप देख सकते हो। मतलब विस्पर की बात करूँ ना तो वो कोशिश करता है कि जो भी जो वो एब्जॉर्व कर रहा है उसको वो स्प्रेड करने की कोशिश करे, और स्टेफ्री में ऐसा नहीं है, आप देख सकते हो जहाँ पे डाल रहे हैं ना उतने ही एरिया में ये एब्जॉर्व कर ले रहा है। और ऐसा इसीलिए है, ये इतना स्प्रेड इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि जब ये जाता है ना पैड के अंदर तो ये जेल में बदल जाता है। इवन ऐसा नहीं है कि विस्पर का नहीं बदलता है, विस्पर का भी बदलता है, लेकिन वो स्प्रेड होके फिर जेल में बदलता है। लेकिन स्टेफ्री वाला एक बार उसी पॉइंट पे एब्जॉर्व कर लेता है, उसके बाद वो जेल में बेस्ड बन जाता है। तो स्टेफ्री की ये चीज़ मुझे बेस्ट लगी। और यहाँ पे मैं ये देख रही थी कि जब इस पर प्रेशर पड़ता है तो फिंगर्स पे ये आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो जो विस्पर वाला था उसका थोड़ा सा ज़्यादा आया था। और आप देख सकते हो कुछ इस टाइप से कंडीशंस मैं डालती ही जा रही हूँ। कंडीशन आप दोनों पैड की देख सकते हो। जो विस्पर का है वो बहुत ज़्यादा स्प्रेड हो चुका है, आप इजीली कंपेयर कर पा रहे हो। होप सो विजिबल भी होगा आपको।
एब्जॉर्ब देखिए करने की स्पीड की बात करूँ तो दोनों ही बहुत ज़्यादा अच्छे से स्पीड में ही एब्जॉर्ब कर लेता है, लेकिन मैं, मुझे तो सबसे ज़्यादा बेटर लगता है वो स्टेफ्री का लगता है, क्योंकि ये ना बहुत जल्दी आप देख सकते हो इतना ज़्यादा स्प्रेड नहीं हुआ है अभी। अगर उसमें और वाटर ऐड किया जाए तो ये अभी और एब्जॉर्ब कर लेगा, मीन्स बहुत ज़्यादा हैवी फ्लो के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है। अगर आपने इसको ट्राई नहीं किया है तो ट्राई कर सकते हो, क्योंकि फोर्टी रुपीज़ में विस्पर चॉइस अल्ट्रा भी आ रहा है, स्टेफ्री भी आ रहा है, तो प्राइस तो दोनों की लगा, जो मैं कहूँ तो वो दोनों सेम है। एक बार ट्राई कर लो, नहीं लगता है पस, नहीं पसंद आता है तो विस्पर चॉइस अल्ट्रा है उसी को ट्राई कीजिए। अगर विस्पर अल्ट्रा चॉइस आपने ट्राई नहीं किया तो उसको भी आप ट्राई कर सकते हो, इतना भी बुरा वो पैड नहीं है। मुझे दोनों ही बहुत ज़्यादा बेस्ट लगते हैं, लेकिन यहाँ पे कंपेयर करते हैं तो कोई एक अपन को चुनना पड़ता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो मैं प्रेशर डालने की कोशिश कर रही हूँ, और जब आ, मैं यहाँ पे स्टेफ्री पे डाल रही हूँ तो इतना ज़्यादा आप देख सकते हो वाटरी नहीं लग रहा है, लेकिन जब मैं विस्पर पे प्रेस कर रही थी तो बहुत ज़्यादा वाटरी टाइप का लग रहा था। तो ये आप देख सकते हो पैड की जो कंडीशन है, यहाँ साइड में विंग्स में तो दोनों में से कहीं पे भी पानी नहीं गया है, जो वाटर जो मैंने डाला था तो विंग्स पे तो नहीं गया है ये स्प्रेड होते हुए। तो ओवरऑल देखा जाए तो मुझे स्टेफ्री ही पसंद आया है, और ये पास से मैं दिखाने की आपको कोशिश कर रही हूँ, होप सो क्लियर होगा आपको। तो यही थी आज की वीडियो, और होप सो कि सब कुछ क्लियर हुआ होगा, और मैंने तो सब कुछ बता दिया है। मुझे तो ज़्यादा बेस्ट लगता है वो स्टेफ्री का लगता है, एक जेल बेस्ड जो ये पैड कह रहा है, जो इसका क्लेम है बहुत ज़्यादा अच्छा क्लेम है। स्मेल की बात करूँ तो दोनों की फ्रेगनेंस बहुत ज़्यादा अच्छी है। और इस वीडियो में तो absorbency की ही अपन बात करने वाले हैं, तो बाकी सारी पॉइंट तो मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर दिया है कंपेरिजन वीडियो में। तो इन दोनों में से कोई अगर एक सिलेक्ट करना है तो ऑफकोर्स मैं स्टेफ्री के लिए आपको कहूँगी, लेकिन है देखिए दोनों ही बेस्ट है, लेकिन कंपैरिजन वीडियो में हमेशा किसी एक को तो कहीं ना कहीं कोई एक पैड आगे ही रहेगा। तो मेरे हिसाब से स्टेफ्री जब आपका बहुत ज़्यादा हैवी फ्लो होना तो उसके लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि आप देख सकते हो मैंने जो वाटर का अमाउंट था दोनों में इक्वली डाला है, लेकिन कंडीशन देखने में लग रहा है कि स्टेफ्री वाला जो है अभी और चल जाएगा अगर मैं उसमें और वाटर ऐड करूँगी तो, और विस्पर में आप देख ही सकते हो। सो गाइज़ ये थी मेरी आज की वीडियो, होप सो हेल्पफुल हुई होगी। और स्टिल कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। और हमेशा मैं हर पैड की वीडियो में कहती हूँ और जब भी मैं रिव्यू देती हूँ तो उसमें ये मैं ज़रूर कहती हूँ कि देखिए सबका एक्सपीरियंस अलग हो सकता है, पॉइंट ऑफ व्यू भी अलग हो सकता है। आपको इन दोनों में से जो भी अच्छा लगता होगा, जो भी कंफर्टेबल लगता होगा, आप उसको सिलेक्ट कीजिए, क्योंकि मैंने आपका हाथ तो पकड़ के नहीं रखा है कि आप ये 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 ख़रीद लो, है कि नहीं। तो आपको जो सही लगता है आप वो परचेज़ करो। अगर आपको विस्पर चॉइस अल्ट्रा बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है तो you can go for that pad, और अगर आपको stayfree ultra thin अच्छा लगता है तो आप उसको सिलेक्ट कर सकते हो। तो अपनी तरफ से तो आप बिल्कुल फ्री हो, मेरी तरफ से भी आप बिल्कुल फ्री हो। तो यहाँ पे मैं अपना व्यू शेयर करती हूँ, अगर मुझ पर ट्रस्ट है तो आप उसको फॉलो कर सकते हो। सो गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।